दोस्तों अगर आपके मोबाइल का कैमरा बहुत ही लो क्वालिटी का है, आप अपने मोबाइल के कैमरा से फ़ोटो खींचते हैं तो फ़ोटो का बैकग्राउंड ब्लर नहीं होता है, या फिर फ़ोटो को आप जूम करते हैं तो फ़ोटो फट जाता है, या फिर फुल एचडी क्वालिटी में आपके मोबाइल से आप फ़ोटो नहीं खींच पाते हैं, ये सब प्रॉब्लम अगर आपके साथ हो रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप अपने मोबाइल के कैमरा को बिल्कुल DSLR जैसा बना सकते हैं। जिस तरीके से DSLR में फोटो लेते हैं उसी तरीके से आप अपने मोबाइल से फोटो ले सकते हैं। आपके फोटो का जो बैकग्राउंड है वो ब्लर हो जाएगा, आपका फोटो जो है जूम करने से फटेगा नहीं, बिल्कुल फुल एचडी क्वालिटी में आप अपने मोबाइल से फोटो को खींच सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको जिस मोबाइल को यूज करके दिखाने वाला हूँ यह मोबाइल बहुत ही पुराना है। यह रियलमी का फाइव आई मॉडल है जो लगभग मैंने तीन साल पहले लिया था। अभी यह मोबाइल आपको नहीं मिलेगा, बहुत ही पुराना मोबाइल है। इस मोबाइल का जो कैमरा है वो बहुत ही लो क्वालिटी का है, इससे जो है फुल एचडी में फोटो नहीं खींचा जाता है। दोस्तों इसी मोबाइल से मैं जो है आज आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी कंपनी के मोबाइल के कैमरा को DSLR Camera कैसे बना सकते हो। दोस्तों अगर आपके मोबाइल का कैमरा बहुत ही लो क्वालिटी का है ना तो इस वीडियो को पूरा देखना। चलिए यहाँ पर टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप इस लाइक के बटन पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर देना। उसके बाद नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे आकर आपको एक कॉमेंट करना है, यहाँ पर आपको लिखना है वेरी नाइस वीडियो। चलिए दोस्तों अब मैं आपको ट्रिक के बारे में बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा दूं कि मैंने इस मोबाइल के कैमरा से एक फोटो खींचा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोटो मैंने इसी मोबाइल से खींचा है और यहाँ पर अगर मैं फोटो को जूम करता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं बिल्कुल फोटो फट जा रहा है और यहां पर ये जो है क्लियर नहीं दिख रहा है और बैकग्राउंड जो है वो ब्लर भी नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों मैं इसी मोबाइल से जो है उस ट्रिक को यूज करके फोटो खींचूंगा आपके सामने, तो आप देखना कि फोटो का जो बैकग्राउंड है वो भी ब्लर हो जाएगा, फोटो फटेगा भी नहीं, बिल्कुल क्लियर एचडी क्वालिटी में फोटो आ जाएगा। तो अगर आपको भी ये ट्रिक सीखना है तो इसके लिए आप वीडियो को गौर से देखना। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको इस ट्रिक को अपने मोबाइल के अंदर यूज करने के लिए एक ऐप डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप यहां पर App Link के जगह एक लिंक मिलेगा, इस पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर लेना। ओके, एप्लीकेशन को जैसे ही आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद कुछ इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है। अब यहां पर आपको एक शूटर बटन मिलेगा जिस पे क्लिक करके आप फोटो को शूट कर सकते हैं। तो चलिए यहां पर मैं आपके सामने एक फोटो को शूट कर लेता हूं और दिखाता हूं आपको कि इस ट्रिक से, इस ऐप से जो है फोटो कितना कमाल का आता है। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं मैं अपने हाथ का जो है फोटो क्लिक कर लेता हूं। तो यहां पर मैं जो है कुछ इस तरीके से फोटो को क्लिक कर लिया। अब दोस्तों जैसे ही आप फोटो को क्लिक कर लेते हैं, यानी कि फोटो को शूट कर लेते हैं, तो उसके बाद कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहां पर आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा ब्लर नाम से, आप देख सकते हैं। दोस्तों यहां पर आपको ब्लर के कैटेगरीज मिल जाते हैं। अगर आप अपने फोटो को कम ब्लर करना चाहते हैं तो आप फर्स्ट ऑप्शन पे रख सकते हैं, अगर आपको ज्यादा ब्लर करना है तो आप ज्यादा ऑप्शन पे रख सकते हैं, सेकंड ऑप्शन पे।
और थर्ड ऑप्शन पे आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप थर्ड ऑप्शन पे रखेंगे तो फोटो का जो बैकग्राउंड है वो पूरी तरीके से DSLR जैसी ब्लर हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं पीछे जो फ्लावर था वो बिल्कुल ब्लर हो गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आप इसमें जो है फोटो को शूट कर सकते हैं DSLR की तरह। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो बिल्कुल क्लियर आया है। दोस्तों यहाँ पर आप फोटो को काफी ज्यादा जो है अच्छा लुक दे सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो अपने तरह से एडिटिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे टूल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फिलहाल आपको ब्लर करने का जो तरीका है वही मैंने आपको यहाँ पर बताया। बाकी की चीजें अगर आपको अच्छा लगे तो आप उसे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारे ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे जिसको आप यूज कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर अगर आपको अपने फोटो का क्वालिटी अच्छा लाना है, यानी कि फोटो आपको फुल एचडी में क्लिक करना है और या फिर आपको जो बैकग्राउंड है आपके फोटो का वो अगर आपको ब्लर करना है तो आप इस ऐप से फोटो को शूट कर सकते हैं, जो कि बहुत ही कमाल का है। दोस्तों फोटो को शूट करने के बाद यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो फोटो है वो सेव हो जाएगा गैलरी में। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने नॉर्मल मोबाइल से जो आपका पुराना सा पुराना फोन है उससे आप DSLR जैसी फोटो शूट कर सकते हैं। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, ऐप का लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहां से इसे जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।